नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करेंगे उसका नाम है IFCI Limited। ये स्टॉक 84 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है एंड मार्केट में आज इसने 20 परसेंट का अप मूव दिया है। मार्केट कैप है इसकी 21,942 करोड़ की, प्रमोटर होल्डिंग 71.70% है, बुक वैल्यू 20.60 है। डिविडेंड ये स्टॉक देता नहीं, फेस वैल्यू 10 है, जिसका मतलब है कि आने वाले टाइम में स्प्लिट भी देखने को मिल सकता है। तो फंडामेंटल वीडियो तो वैसे मैं बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो गवर्नमेंट का ये स्टॉक है एंड पहले इसको industrial finance corporation of India के नाम से हम जानते हैं, जानते थे एंड इंडियन गवर्नमेंट इसको ओन करती है। ये एक एनबीएफसी है एंड फाइनेंस के सेक्टर का स्टॉक है एंड ये जैसे आईआरएफसी है रेलवेज़ के लिए, वैसे ही IFCI है इंडस्ट्रीज़ के लिए। तो अभी काफ़ी अच्छा मूव मिला है क्योंकि आपको पता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इंडस्ट्रीज़ को वो जो भी इन्वॉल्व करता है इसको, उसको काफ़ी अच्छा बजट का चंक मिला है, तो वो भी एक रीज़न हो सकता है इसके मूव का। अभी के लिए देखें तो स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशो की बात करें तो वन मंथ के टाइम स्पैन पे थोड़ी सी ऊपर, सॉरी फाइव ईयर्स के टाइम स्पैन पे थोड़ी सी ऊपर तो ऑफकोर्स है एंड वन मंथ के टाइम स्पैन पे देखें तो भी काफ़ी ऊपर है मीडियन से, तो थोड़ा सा कॉन्शियस होकर ज़रूर चले। एंड सेल्स एंड मार्जिन की अगर बात करें तो यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन जो है वो हंड्रेड पे इंटैक्ट है एंड जो रेवेन्यू है क्वार्टर ऑन क्वार्टर इंक्रीज हुआ था। अभी जो रिजल्ट आना है उसकी डेट अभी तक हमें नहीं मिली है, इस क्वार्टर का जो जून का रिजल्ट आना है तो अभी तक कोई डेट नहीं आई, जैसे ही डेट आएगी आपको बता देंगे। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे मैंने बोला था कि गवर्नमेंट ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है जो कि प्रमोटर्स हैं एंड इस चीज़ का फ़ायदा यहाँ पे मिल सकता है जो भी इन्वेस्टर्स हैं। एफ आई आईज़ ने भी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, डी आई आईज़ ने छोटू सी कम करी है एंड गवर्नमेंट ने यहाँ से भी थोड़ी सी कम करी है। पब्लिक के पास चंक काफ़ी कम हो गया है। तो अभी के लिए चलते हैं इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, सबसे पहले तो हम इस मंथ के एंड का टारगेट जो है वो 86, 87 के आसपास का लेके चले थे एंड आज बहुत अच्छा मूव मिला है, अपर सर्किट में लॉक हुआ है ये 20% का इसका सर्किट था, एक बार देख लेते हैं। 20% का इसका सर्किट था एंड अपर सर्किट में ये लॉक होता हुआ दिखाई दिया है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। बहुत स्ट्रॉन्ग मारूबोजो कैंडल बनाई है एंड वॉल्यूम की बात करें तो 161 मिलियन का वॉल्यूम आया है, मतलब 16 करोड़ का वॉल्यूम तो एनएससी पे आया है, तो बीएसई पे भी ऑफ कोर्स आया होगा वॉल्यूम। तो ये काफ़ी अच्छा यहाँ पे मूव देखने को मिला है। अब कल की बात करें, पहले तो एंट्री पॉइंट से बात करते हैं। ट्रेडिंग व्यू का देखिए तो उसने टेक्निकल एनालिसिस जो है स्ट्रॉन्ग बाई की दी है। मुझे बनता है, मुझे भी लगता है कि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बाई का बनता है। एक बार हम देख लेते हैं कि हमारे जो इस पे है वो ऑर्डर्स किस तरीके से लगे हैं। तो IFCI का देख लेते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर्स लगे हैं। 52 लैक्स का ऑर्डर है जो एनएससी पे लगा है एंड बीएसई पे लगा है nine lakh sorry ninety nine lakhs का। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग ऑर्डर लगा है। बीएसई पे एक करोड़ के आसपास का ऑर्डर लगा है एंड एनएसई पे आधे करोड़ के आसपास का ऑर्डर लगा है। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग ऑर्डर है एंड मुझे लगता है कल भी काफ़ी अच्छा मूव हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो मूव के साथ साथ मुझे लगता है प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिलेगी एंड ये जो हमारे टारगेट हैं, इन टारगेट को अचीव करने के लिए इस टाइम पे सिर्फ हमें साढ़े तीन परसेंट के मूव की ज़रूरत है। तो हम इसी के साथ ना अपने टारगेट थोड़े से बढ़ा के चल रहे हैं एंड मंथ के एंड तक मुझे लगता है कि 95 के आसपास ट्रेड करता हुआ हो सकता है, टच करके ज़रूर आ सकता है, हो सकता है सस्टेन ना करे। अब देखिए यहाँ पे हिकअप क्या आएगा, एक तो ये हिकअप बहुत स्ट्रांग है 87 का, ये आएगा ही आएगा। मैं आपको अब इसको करती हूँ मैं वीक्स पे, क्योंकि हमें वीक्स का भी चार्ट करना ही है एनालाइज। तो वीक्स पे करके इसको थोड़ा सा नैरो करके एक बार 2008 के आसपास आई थिंक इसका है, तो 2008 के आसपास ये देखिए अभी हमारा स्टॉक जो है इस यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो ये जो रेजिस्टेंस है ना 87 की, ये भी इसको थोड़ी सी स्ट्रांगली फेस करनी पड़ेगी। इसको थोड़ा सा इस साइड लेके आते हैं। तो 87 की रेजिस्टेंस को थोड़ा सा एनालाइज हम कर लेते हैं। तो ये रहेगी हमारी 87 की रेजिस्टेंस एंड यहाँ पे काफ़ी बार, जस्ट सेकेंड, इसको थोड़ा सा ब्रॉड ही कर लेते हैं हम। तो काफ़ी बार ना यहाँ पे 87 की रेजिस्टेंस ये है, sorry I am so sorry, ये वाली है। तो यहाँ पे बड़ी बार ऊपर जाने की कोशिश की गई है और मार्केट उसके बाद सॉरी स्टॉक उसके बाद नीचे भी गया है। यहाँ पे भी हिकअप आए हैं, सपोर्ट भी बना है काफ़ी बार, रेजिस्टेंस काफ़ी बार बना है सपोर्ट से ज़्यादा। तो मुझे लगता है कि इस रेजिस्टेंस को पार करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। तो अभी के लिए हम देख लेते हैं इसकी R S I and everything. थोड़ा सा इसको नैरो करें। Okay, so here we go. इसकी आर एस आई जो है इस टाइम पे ये चल रही है 76.01 पे, मतलब 76 पे। एंड आर एस आई का यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस आएगा, इस रेजिस्टेंस पे ही है। एंड uh, उसके बाद मुझे लगता है कि ये वाला सिनेरियो फिर से बनता हुआ दिखाई दे सकता है। चैनल को ये ब्रेक करके बाहर तो चला गया है, अब सस्टेन करना ज़रूरी है क्योंकि अगर सस्टेन नहीं किया फिर तो ऑफकोर्स दिक्कत हो जाएगी। तो हो सकता है कि चैनल के नीचे का मूव ये दे, फिर उसके बाद ऊपर का मूव दे। तो अभी के लिए तो ये काफ़ी अच्छे तीन दिन का बनाया है हमारी कैंडल, ये वीकली कैंडल, एंड काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है। एंड आरएसआई के पास वैसे तो रूम है, अगर ये वाला जो सिनेरियो है ये बनता है तब तो बहुत ही ज़्यादा रूम है, अदरवाइज़ थोड़ा सा संभल के चलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि पीई भी इसका थोड़ा सा हाई है। अभी करते हैं थोड़ा सा एनालाइज इसको। तो ये जैसे ही ऊपर जाता है, अगर ऊपर जाता है तो ये पुराना जो हाई होता है ना उसके पास ये क्रॉल करके आता है, तो पुराना हाई है ये वाला। तो हो सकता है कि इस स्टॉक को हम फिर से 77 के आसपास देखें, अगर ये वॉल्यूम को नहीं सस्टेन करता है और ऊपर का मूव देखे चैनल के बाहर नहीं सस्टेन करता है। अब चैनल के बाहर सस्टेन करने की बात है कि 87 का इसको हिकअप भी आएगा, तो 87 के हिकअप के साथ ये कितना सस्टेन करता है एंड वॉल्यूम किस तरीके से इसको ट्रीट करता है, क्योंकि जितने जितना आज वॉल्यूम आया है इस कैंडल से तो ये मारूबोजू कैंडल बनी है एंड मारूबोजू कैंडल जो होती है वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बुलिश कैंडल होती है एंड ऊपर से अपर सर्किट में लॉक हुआ है, ऊपर से स्ट्रॉन्ग उसका अभी ऑर्डर्स भी लगे हुए हैं, तो हो सकता है कि ये ऊपर चला जाए।
बट इफ़ इन केस नहीं आता है तो अपना, नहीं जाता है तो अपने स्टॉप लॉस ज़रूर लेके चलें। एंड स्टॉप लॉस सब स्टॉप लॉस तो मुझे लगता है कि यही वाला बनता है सेवेंटी सेवन वाला ही बनता है, क्योंकि ये अपने पुरानी हाई के पास आता है। यहाँ पे देखिए पुराने हाई के पास आया, यहाँ पे देखिए ये ऊपर गया, पुराने हाई के पास आया, तो ये हायर हाइज हायर लोज बना रहा है ऑफकोर्स, तभी ये अप ट्रेंड में चला हुआ है, तो उस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। एंड इसके बीच में भी एक सपोर्ट बनता है जो कि बनता है ये वाला 74 का, तो मुझे लगता है 77 हमारा काफ़ी अच्छा रिवर्सल भी हो सकता है। एंड देखिए स्टॉप लॉस जो है ना वो हर किसी का अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग होगा। अब देखिए स्टॉप लॉस ना बड़े तरीके के होते हैं, कई बार स्टॉप लॉस इसलिए हो जाता है, अब मेरे साथ तो कई बार ये भी हुआ है कि अब I I really go crazy sometimes और मैं अपने सारे पैसे, सारे के सारे पैसे मार्केट में लगा देती हूँ, तो मुझे जब बिल्स पे करने होते हैं तो मैं मार्केट से निकालती हूँ, मेरे को वहाँ भी स्टॉप लॉस लेना पड़ता है कभी-कभी। तो डिपेंड करता है कि आप किस तरीके, किस वजह से स्टॉप लॉस ले रहे हैं। या तो इस वजह से ले रहे हैं कि कहीं और अपॉर्चुनिटी दिख रही है, ठीक है, ये एक स्टॉप लॉस है। एक स्टॉप लॉस है कि आपको बिल्स देने हैं, दूसरा स्टॉप लॉस है। तीसरा स्टॉप लॉस है कि आपको लग रहा है यहाँ से स्टॉक नीचे गिरने वाला है, या आपको लग रहा है कि यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मेरे को थोड़ी सी डगमगाई हुई है, थोड़ा सा स्विंग हो सकता है, मैं स्टॉप लॉस लेके नीचे आके जब आएगा तब ले लूँ। तो अपने अपने तरीके के, अपने अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग स्टॉप लॉस है, तो वो डिसाइड आपने करना है कि कौन सा स्टॉप लॉस बनता है। मैं बस यहाँ पे सपोर्ट बता रही हूँ, तो मुझे लगता है 77 का जो सपोर्ट है यहाँ पे क्रॉल कर सकता है थोड़ा सा। और अगर ये है worst case scenario, best case scenario ये है कि जिस तरीके के वॉल्यूम एंड ऑर्डर्स हैं उस तरीके से ये स्टॉक ऊपर निकल के जा सकता है। एंड फाइव ट्रेडिंग डेज बचे हैं, फाइव ट्रेडिंग डेज में हम यहाँ से लगभग साढ़े तेरह परसेंट, चौदह परसेंट के आसपास की उम्मीद कर रहे हैं। ठीक है, एक बार बीएसई पे चलते हैं तो देखिए प्राइस बैंड हमने देख लिया ट्वेंटी परसेंट का है एंड न्यूज़ ऐसा सच कोई भी नहीं है। डिलीवरी वॉल्यूम की बात करें तो forty eight point forty six percent गई है डिलीवरी एंड ये काफ़ी अच्छी डिलीवरी है, बट जिस तरीके का मूव मिला है, जिस तरीके की परसेंटेज आई है उस तरीके से उतनी कुछ खास नहीं है। बट फिर भी अगर देखा जाए तो जिस तरीके से मार्केट अभी क्रॉल कर रही थी और जिस तरीके से स्टॉक भी चल रहा था उस तरीके से तो वही ट्वेंटी परसेंट का मूव मिलना is a big deal. And कल एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, मुझे लगता है कि कल प्रॉफिट मूव के साथ साथ प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है। तो हो सकता है कि कल ही इसको टच करे और सस्टेन ना करे, बट ये वाली रेजिस्टेंस को तोड़ना है इसको थोड़ा सा मुश्किल का काम होगा। बाकी अगर इतना अच्छा वॉल्यूम आता रहता है और इतने अच्छे अगर सेलर्स इंटरेस्टेड ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इस कैंडल पे तो यही लग रहा है कि सेलर्स इंटरेस्टेड ही नहीं है, अपर सर्किट में लॉक हो गया और ऊपर से बाय इतने सारे बाइंग के ऑर्डर्स लगे हुए हैं, मतलब डेढ़ करोड़ के बाइंग के ऑर्डर्स लगे हैं, तो ये कोई छोटी बात नहीं है। तो यहाँ पे आज सोलह करोड़ का वॉल्यूम आया तो डेढ़ करोड़ के ऑर्डर वैसे ऐसे कुछ ऐसा डिफाइन भी नहीं करते हैं कि किस डायरेक्शन में जाएगा, बट हाँ एक छोटा मोटा हिंट हमें मिल जाता होता है उससे। ठीक है, तो आ, सारी चीज़ों का ध्यान में रख के चले। एंड ये सिर्फ मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है, तो आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए, समझिए, पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।